हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे menaja naam के बारे में। menaja naam ka matlab. menaja naam ka matlab देवी पार्वती, मेना की बेटी पार्वती का एक अन्य नाम होता है। अपने बच्चे को menaja naam देने से पहले उसका अर्थ जान लेंगे तो इससे आपके शिशु का जीवन संवर सकता है। देवी पार्वती, मेना की बेटी पार्वती का एक अन्य नाम मतलब होने के कारण menaja naam बहुत सुंदर बन जाता है। शास्त्रों में menaja naam को काफ़ी अच्छा माना गया है और इसका मतलब यानी देवी पार्वती, मेना की बेटी पार्वती का एक अन्य नाम मतलब होने के कारण menaja naam बहुत सुंदर बन जाता है। शास्त्रों में menaja naam को काफ़ी अच्छा माना गया है और इसका मतलब यानी देवी पार्वती, मेना की बेटी पार्वती का एक अन्य नाम भी लोगों को बहुत पसंद आता है। menaja naam का अर्थ जानने के बाद आप भी अपने बच्चे को menaja naam आराम से दे सकते हैं। आगे जानेंगे हम menaja naam ki rashi. सिंह राशि का स्वामी ग्रह सूर्य है। सिंह राशि के आराध्य देव भगवान सूर्य होते हैं। menaja naam की लड़कियां खुद को किसी से कम नहीं समझते। इस राशि के menaja naam की लड़कियों में हृदय और पीठ संबंधी बीमारियां पाई जाती हैं। इन menaja naam की लड़कियों में रीढ़ की हड्डी और लीवर की समस्याओं का खतरा होता है। menaja naam की लड़कियां बार बार बेहोश होने और मधुमेह जैसी समस्याओं से ग्रस्त हो सकते हैं। सिंह राशि के menaja naam की लड़कियां परिस्थिति की परवाह किए बिना सही काम को चुनते हैं। menaja naam का शुभ अंक। menaja naam का ग्रह स्वामी सूर्य है और इसका शुभ अंक एक है। menaja naam का ग्रह स्वामी सूर्य है, इसलिए menaja naam की लड़कियां अपने ग्रह स्वामी की तरह किसी की बात ना मानकर अपने मन की चलाना पसंद करती हैं। menaja naam वाली महिलाओं को अपने परिवार और समाज से खूब सम्मान मिलता है। जिनका नाम मेनाजा होता है वो पूरी तरह से समझने व परखने के बाद ही अपना निर्णय लेती हैं। menaja naam वाली महिलाएं सत्य की राह पर चलती हैं और अपने फैसलों पर अटल रहती हैं। menaja naam की महिलाएं बहुत ईमानदार होती हैं और प्रेम संबंधों में खरी उतरती हैं। menaja naam के व्यक्ति का व्यक्तित्व। menaja naam ki rashi सिंह है। menaja naam की लड़कियां महत्वाकांक्षी, स्वाभिमानी होती हैं। इसके साथ साथ ये आत्मविश्वासी और सकारात्मक व्यवहार के होती हैं। जिन लड़कियों का नाम मेनाजा होता है वे गुस्सैल स्वभाव के होती हैं। हालांकि ये जल्दी शांत भी हो जाती हैं। menaja naam की लड़कियां ऐसे काम करती हैं जिन्हें लोग असंभव समझते हैं। menaja naam की लड़कियां मुश्किल समय में भी अपनी निष्ठा और आत्मविश्वास नहीं खोती। menaja naam की युवतियां अपने जीवन को सुखी व सुविधाजनक बनाने के लिए खुद मेहनत करती हैं और सफल हो जाती हैं। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.